नमस्कार आप देख रहे हैं आर्भेट न्यूज मैं हूँ आपके साथ पंकज पंचायत चुनाओ जो है वो सुरू हो चुका है और छठे चरन का मतदान जो है वो भी संपन हो गया है और लगातार प्रत्यासी अभी भी कई जगा पे चुनाओ नहीं हुए है पंचायतों में तो लगातार प्रत्यासी जो है वो अपना बढ़ चड़ कर जो है वो प्रचार प्रशार में लगे हुए हैं लोगों के बीच जनता के बीच जाकर अपना प्रचार प्रशार जो है वो काचित करेंगे कुछ मुद्धों पर किस प्रकार से अगर यह जीतने के बाद क्या कुछ करेंगे जंता के लिए अपनी पशनायत लखनी पश्टायत हैं उनके विकास के लिए समस्याओं को किस प्रकार रहल से प्राम, चोद॥री जी आपको बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं कि मुख्या प्रत्याशी में आप मिद्वार हैं और अर्वट न्यूज में आपका बहुत स्वागत है तो सबसे पहले हम इंसे बात चित करेंगे और जानेंगे कि जो लगतार आप भ्रमन कर रहे हैं लोगों के बीच जा रहे हैं तो कहीं न कहीं देखा जा रहा है कि जन्ता की बहुत सारी ऐसी समस्या होती है तो क्या कुछ आपको समस्या देखने को मिल रहा है जन्ता के भी तो पुरा पंचायद भरमन कर रहे हैं सबसे ज्यादा समस्या तो यहां जल जमावा और रोड का बहुत बुरी तरह से खराब हो चुका है तो जन्ता में जैसे कि देखा जा रहा है कि बहुत सारे यहां की जैसे कहें आपने की सड़के सड़के हैं तो किस प्रकार से सड़के जो है क्या आप जीतने के बाद सड़क को निर्मान करवाएंगे हम जीतने के बाद यह जो भी सरक खराब हो चुका है उसको हम फीर से निर्मान करने का कोशिस करें तो जैसे पंचायत में आप घुम रहे हैं हर पंचायत में तो जन्ता स जिसान जाने में बहुत सा कश्ट होता है। यह लोग भी पूस्ष ना गुजर चुके हैं। हमारे लेखा नगर गाओं है। वहां भी समस्या बहुत जादा है। तो यहां एक और समस्या है लखनीवी का पंचायत की देखा जाए कि जहां सरकार सिछष्षवे लाखो रुपए खर्च कर रही है और यहां के स्कूल में अगर देखा जाए तो बच्चे जो हैं बहुत बार ऐसा कहते हैं कि बच्चे से पूछने पर कहते हैं बच्चे की पढ़ाई नहीं होती है सिच्छक नहीं उपलब्द है हैं उनके हर सब्जेक्ट के लिए हम सरकार से ही आगड़ करेंगे कि हर एक विषय के लिए हर एक शिच्छक दिया जाए बच्चों के लिए अब एक सिच्छा को पूड़ा भी सहे तो पचा को क्या समझ में आए गा है अपनी बातों को सरकार तक पहुंचाएंगे जोभी पंचायत में समस्या है उनको अप सरकार तक ले जाएंगे ताकि वह काम पूरा हो जाए तो कहीं न कहीं देखा जाता है कि युवाओं के भी कु तो उन वैसे युवा जो आपके पास समस्या लेकर अगर आते हैं तो वैसे युवाओं के रुजगार के लिए क्या कुछ करेंगे उनके लिए कुछ न कुछ तो रुजगार करना ही परेगा सरकार से क्या कुछ सरकार से अगरा करें कि हमारे लोगों को लिए कुछ नकुछ तो करना है लबकि उनको जैसे रहता है कि बहुत सारे लोग हैं सरकारी जो नहीं मिला है तो उनको प्राइबेट में भी जाना पड़ता है तो बहुत प्राइवेट में जाना पसंद करते हैं तो बहुत ऐसे युवा होते हैं कि सरकार में जाते हैं जो तैयारिया कर रहे हैं लेकिन जो लोग प्राइवेट में जाना चाहते हैं लेकिन उनको प्राइवेट में जाने का सही रास्ता नहीं मिलता है उनके साथ ठगी कर प्राइबेट जॉब में मालीजी कि अगर नौकरी करने चुक है तो उसके लिए क्या कुछ रास्ता आप तो उसके आप नौकरी दीलाने का उन से वह मतलब को जाता चले जाता है वहां पर हम डवस्ता करवाने के लिए तो हम अन्हां दवस्ता कराएंगे तो ब्रहमन कर रहे हैं तो और क्या कुछ जनता की कमिया दिख रही है यहां के जनता समना खूस है अब जनता को सब कैसे करेंगे सबसे पहले अगर हम अगर रोड का निर्मान कर दता है तो जनता खूस हो जाएगे सबसे ही मतलब रहा जाए कि लखनी भीगा पंचायत के गरामी जो है वो बहुत ही परसान हो चुब रास्ते के चलते बहुत परसान है अमेरा सबसे पहला मुद्दा यही रहेगा रास्ता को लेकर हम जतना से जतना प्रियास हो हम करेंगे बहुत बहुत धन्यवाद तो यह थे हमारे साथ भावी प्रत्यासी लखनी भीगा पंचायत के राम जी चौधरी जी मुख्या प्रत्यासी है इन्होंने देखा अपने क कि मुख्या समस्या है सणक और पानी की जो समस्या है जितने भी गरामीने इलाके हैं पानी के समस्या और सणक से जो जूज रहे हैं कॉलनी हो यह गां हो उनको सबसे पहले मरमत कराएंगे सिख्चा पे फोकस करेंगे जैसे सिख्चा स्कूलों में जो सिख्चक नहीं है हर सब्जेक्ट के तो उनके सरकार तक अपनी आवाज पहुचाएंगे उसके बाद जो है युवाओं के लिए जो प्राइबेट जोब में अगर जो युवाओं चुक है जाने के लिए अगर इनके पास कोई भी प्राइबेट का उस तरह का आता है कॉन्ट्राक्ट तो उस कॉन्ट्राक्ट बेसिक पर युवाओं को नौकरी भी दिलाने का काम करेंगे बने रहे हमारे शाथ और भी कई प्रत्यासियों से हम आपको ऐसी मिलाते रहेंगे और तमाम देश और दुनिया के खबरों को आपके सामने पेस करते रहेंगे अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले योटूब पर जाकर बेल आइकन दवाराना भूले फेस्बूक पर लाइक करें ट्विटर पर भी आप पॉलोव कर सकते हैं अब तक के लिए धन्यवाद